सरकारी विलीनीकरण की मांग को लेकर एसटी कर्मचारियों की हड़ताल जारी है। लग रहा है कि सरकार मांगे मान्य नहीं करना चाहती। वहीं दूसरी ओर कर्मचारी भी मांगे मान्य कराने पर अड़े हैं। Nagpur मंडल में चौदहवें दिन भी हड़ताल जारी रही। इससे यात्रियों की परेशानी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। स्कूल कॉलेज जाने वाले ग्रामीण छात्रों की दिक्कतों की ओर ध्यान देने वाला कोई नहीं है।
कर्मचारियों में रोष इस बात को लेकर भी देखने को मिल रहा है कि सरकार हर दिन निलंबन की कार्रवाई कर रही है। शनिवार को फिर से 10 कर्मियों को निलंबित किया गया, वहीं सात कर्मियों की सेवा समाप्त कर दी गई। कर्मचारियों का कहना है कि सरकार ही नहीं चाहती कि जल्द से जल्द समस्या का समाधान हो। वर्षों से एसटी कर्मचारियों को सरकारी सेवा में शामिल नहीं किया गया है। सरकार कमेटी बनाकर मामले का निपटारा करना चाहती है। यही वजह है कि आंदोलन दिन ब दिन तेज होता जा रहा है। कर्मचारियों का कहना है कि जब निलंबन की कार्रवाई हो रही है तो फिर काम पर लौटने का औचित्य ही नहीं रह जाता। सरकार जिद पर अड़ी है। संगठन के साथ चर्चा करने की दिशा में पहल नहीं की जा रही है। इस बीच शनिवार को विभाग के दस कर्मचारियों को निलंबित कर दिया गया, जिसमें काटोल, गणेशपेठ डिपो के पाँच पाँच कर्मचारी शामिल है। Nagpur मंडल में कुल निलंबित कर्मचारियों की संख्या एक सौ उनचालीस हो गई है। आज फिर सात कर्मियों की सेवा समाप्त होने के साथ ही यह संख्या सत्तावन पर पहुंच गई है। सभी कर्मचारियों को काम पर लौटने के लिए 24 घंटे का नोटिस दिया गया था। विभाग के नियंत्रक नीलेश बेलसरे ने बताया कि उसके बाद भी काम पर नहीं लौटने के कारण सेवा समाप्त करने की कार्रवाई की गई।